शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है ऐसे मैं आपको घबनाने की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं है बिग ब्लिस है आपके साथ अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप और सिर्फ 10 मिलट में पाए अपना सारा समान बिग ब्लिस खुश्यों की अपनी दुकार ग्लोबल मार्केट में मन्दी की वज़े से तेल की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है जादा तर सभी तेल सस्ते हो गए है मलेशिय एक्स्चेंज में 2 फीसदी की गिरावट है जबकि शिकागो एक्स्चेंज में लगभग 1.5 फीसदी ये टूटा है विदेशी बजारों में गिरावट की वज़े से लगभग सभी तेल तिलहन की कीमतों में दबाब रहा है मैं सूत्रों ने कहा है कि मंडियों में सर्सों की आवक लगातार कम हो रही है दूसरी और बिनौला में कारोबार लगभग रुक गया है मैं कच्चे पाम तेल और पामोलियन तेल में भी कारोबार बहुत कम है लेकिन डॉलर में इनके भाव मजबूत बने हुए है मैं मलेशिय अक्चेंज में गिरावट की वज़े से सीपियो और पामोलियन में भी गिरावट देखने को मिली है जबकि शिकागो एक्षेंज की गिरावट की वज़े से सोया बीन तेल तिलहनों के भाव नरम है वैसूत्रों ने कहा है कि सरसों की आवग घटने से इसका रिफाइंड बनानक कम हुआ है पर इसे पूरी तरह से रोकने की जरूरत है क्योंकि आने वाली बरसात और जाड़े के दिनों में सरसों की मांग बढ़ेगी इसका इस्तमाल विशेश रूप से उत्तर भारत में होता है मैं सूत्रों ने कहा है कि सरसों तेल के मामले में थोक भाव घटने के बाद भी उपभोकताओं को 150-151 रुपे लीटर के बजाए MRP की आड़ में इस 190-210 रुपे लीटर के भाव पर बेचा जा रहा है मैं सरकार को पहले MRP वेवस्ता को दुरूस्त करने का इंतजाम करना चाहिए Bureau Report Market Times TV